येदी आप चाहते हैं कि पल भर में कीसी भी लड़की को पटाले कीसी भी इस्त्री को पटाले उसके दिलों दिमाग में अपने लिए महबत पैदा कर दे उसको अपने प्यार में दिवानी बना दे तो थोरी सी मत्रा में चावल और दो लवंग लेकर यह टोटका आज कर मेरा दावा है कि सिर्फ दो मिनट का यदि आज समय आप दे दिजिएगा तो वो इस्तरी जिवन भर के लिए आपके प्यार में पागल दिवानी होके आपके पीछे-पीछे घुमना शुरू कर देगी। आपको बोलेगी कि मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ आपके बिना नहीं रह पाऊंगी। दो लवंग लेना है और थोरी सी मत्रा में चावल लेना है और कैसी श्टुटका को करना है घर बैठे कि कोई भी इस्तरी होगी। पल भर में आपसे प्यार करना शुरू कर देगी एकदम आपके प्यार में दिवानी हो जाएगी। ये दुनिया का बहुती तेज वसी करन टुटका है। ये इतना तिवरी वसी करन काम करता है कि आज की जीएगा तो ये कुछ मिंटों में भी ये असर धिखा देता है। ज़्यादा से ज़्यादा समय लगेगा तो चार से पांच घंटा का समय लगेगा वो इस्तरी आपके प्यार में दिवानी होके आपके पीछे पीछे घुमना शुरू कर देगी जेदी आप किसी इस्तरी से प्यार करते थे लेकिन उसने आपको धोखा दे दिया है आपका ले लिजिए थोरी सी मत्रा में चावल ले लिजिए और हम जैसे बता रहे हैं वो इससे आप समझ लिजिए और कर लिजिए मेरा दावा है कि आपका प्यार आपको जरूर मिलेगा वो इस तरी आपके प्यार में दिवानी होगी तो होगी जो इस तरी कभी आपसे बात नहीं कर तो आईए बतलाते हैं कैसे आपको ये पाउर फूल वसी करन तुटका करना है ये आप चाहते हैं कि हमेशा इसी तरह का वीडियो आपके पास जाए तो पिलिज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा दिजिए तक जितने भी बुड़ी बनाएंगे सबसे पह बीच में छोर कर नहीं जाएगा नहीं तो समझ में नहीं आएगा आपको और एक बार सीख लेते हैं तो जीवन में कीसी भीस्त्री को अपने प्यार में दिवानी बना सकते हैं और अपना बीचरा हुआ प्यार रूठा हुआ प्यार पल भर में पास सकते हैं पती पतनी के ब बस में करके मंचाहे काज करवा सकते हैं और मेरा दवा है कि जीवन में वो इस्त्री कभी विचोरका आपको नहीं जाएगी तो आई बतलाते हैं कैसे आपको ये पहुआ फ्लोशिकरन टूटका करना है सिर्फ दो लवंग और थोड़ी सिमत्रा में चावल ले करके सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूँ कि इस वसिकरन टूटका को मंगलवार के दिन या बुधोवार के दिन करना है जब भी कीजिए असनान कर लीजिए सापका प्रेधारन कर लीजिए और आप उत्तर दिशा की ओर घूम करके इस टूटका को कीजिए सिधर ही आपका प्यार आपको म इसमें महनत करनी की जरुवत नहीं है देखिए बहुती आसान है और सबसे बरी बात यह है कि इसमें किसी परकार की एक्षा समागरी की जरुवत नहीं है सिर्फ दो लवंग लेना है और थोड़ी सी मतरा में चावल तो आईए बतलाते हैं कैसे आप किसी भी इस्तरी के दिलों दिमाग में अपने लिए मोहबत पैदा कर सकते हैं उसको अपने प्यार में धिवानी बना सकते हैं करना क्या होगा ध्यान से देखिएगा सबसे पहले किसी बरतन में या कावज पर आपको थोड़ी सी मतरा में चावल रख लेना ठीक ना दो लवंग लेना है जैसी कि मैंने यहां पर लिया हुआ है उसके बाद में हम जो मंतर बता रहे हैं बहुत ही छोटा मंतर है सुनकर ही आपको याद आ जाएगा बहुत ही छोटा है और इसी मंतर का प्रियोग करना है और चमतकार दिखी हम जैसे बता रहे हैं वो इससे कर दीजिएगा वो इस तरी चार से में दिवान होके हमेशा हमेशा के लिए आपके पास चली आएगी वह खुद आपसे साधी करने के लिए राजी हो जाएगी तो आई ये मतलाते हैं वो कौन सा मंत्र है और कैसे इसका प्रियोग करना है इस दोनों लवां को उठा लीजिए गए इस प्रकार से और इस चावल को इस प्रकार से मिलाते रहिएगा और जैसे हम मंत्र का प्रियोग कर रहे है उस तरह से आपको करना है धान से सुनिएगा आपको 550 बार ही करना है इस मंत्र को इस प्रकार से पढ़िएगा ओम हुम वस्रम स्वाह इस परकार से मिलाते रहना है इस मंत्र को पढ़ते रहना है और इस पर क्या करना है जिस विस्तिरी को अपने वस्मे करना चाहते हैं जिसको दिलों दिमाग को अपने लिए महबत पैदा करना चाहते हैं उसका नाम लेकर इस पर एक पर फूंक मार पिर उस इस्त्री का नाम ने किसफ़े फूंक मार देंगे, इस परकार से 501 बार इस मंत्र को पढ़ना है और चमतकार देखे, जैसे ही 501 बार हो जाएगा, उसके बाद में इस दोनों लवांग को और ये चावल को, ये इस मंत्र से सीध हो गया है, उस इस्त्री के नाम से सीध हो गया हुआ सी करन तुटका अब कुछ नहीं करना है आपको करना कहा ध्यान से देखिएगा थोड़ी से मातरा में चावर और दोनों लवां को आपको जिस मिश्टरी के इसमें नाम लिये हैं जिसको अपने प्यार में दिवानी बनाना चाह रहे हैं उसके सर पे या सरीर पे क आपको की सरीर पे भेंगें बहुत ही आसानी है देखिए आप इसको हाथ मेरा अखले इस परकार से और आपको उसके पिछे से जाए कहीं से भी आराम से उसके सरीर पे फ्हेक दीजे पिछे से इतना हलका होता है पता भी नहीं चलेगा उसको आपका काम भी बन जाएगा ये दियाब चाहते हैं कि इसी तरह से वीडियो आपके पास समेशा जाए तो पिलिज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी और बिल घंटी को दवा दी तक हम जितने भी बुट बनाएंगे सबसे पहले आपकी के पास में जाएगा